सो राम राम जी, आज है Adobe After Effects का क्लास नंबर सिक्स और आज के इस वीडियो में हम बहुत सा बेसिक सा चीज़ सीखने वाले हैं, क्योंकि यदि ये चीज़ आप नहीं सीखेंगे ना then After Effects चलाना आपके लिए इम्पॉसिबल है। जी हाँ, आपने सही सुना। तो आज का जो क्लास है वो render and export का है कि प्रीवियस क्लास में जितने भी हमने वीडियोस या फिर एनिमेशंस बनाई थी उसको एक्सपोर्ट कैसे करेंगे, render करें कैसे करेंगे। हालांकि थोड़ी बहुत चीज़ें मैंने आपको बताई थी, लेकिन आज डिटेल्स में इन सब के बारे में हम लोग सीखने वाले हैं और एक सॉफ्टवेयर आपको अलग से इंस्टॉल करना पड़ेगा। आइए शुरू करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे हमने इस कंपोजिशंस का नाम दे दिया render and export, ठीक है। नाइनटीन ट्वेंटी बाई वन एटी का हमने बना लिया। फ्रेम रेट मैं इसका रखता हूँ twenty five F P S, okay. And यहाँ पे हमने बैकग्राउंड कलर कुछ इस प्रकार से रख दिया एंड जो ड्यूरेशन वो टेन सेकंड हमने रख दिया, then okay करते हैं। ऑल राइट, तो अभी क्या करना है, यहाँ पे कोई एक प्रोजेक्ट यहाँ पे लाना है। जैसे पिछली क्लास में मैंने जो भी प्रोजेक्ट बनाया था तो वहाँ से सिंपली मैं यहाँ से इंपोर्ट करता हूँ, ठीक है जी। Then simply यहाँ पे राइट क्लिक करते हैं, इंपोर्ट पे आते हैं और यहाँ फाइल्स पे आते हैं। तो एक कुछ मैं हमारी पुरानी वाली फाइल है जो हमने एक्सपोर्ट किया था, तो मैं सिंपली यहाँ से बटरफ्लाइज वाला यहाँ से मैं इसको इंपोर्ट मतलब कर लेता हूँ फाइल को और प्ले करके आप देख सकते हैं। ऑल राइट, कुछ इस प्रकार की प्रीव्यू आपको दिख रही है, ठीक है। तो एक्सपोर्ट करने का बेसिकली दो मेथड्स है यहाँ पे। पहला जो मेथड्स है, सिंपली मैं क्या करूँगा, यहाँ पे फाइल्स पे आना है, okay, then export, not import, export पे आना है एंड यहाँ से ऐड टू render क्यू, या फिर इसका सिंपली जो शॉर्टकट होता है वो होता है कंट्रोल एम। कंट्रोल एम जैसे हमने प्रीमियर प्रो में कंट्रोल एम करते थे वैसे कंट्रोल एम करेंगे। कंट्रोल एम करेंगे तो then यहाँ से आपके पास में एक विंडोज़ ओपन होगी, विंडोज़ नहीं एक ऐसे हाँ छोटी सी विंडोज़ ओपन होगी जहाँ पे आपको मिलेगा render सेटिंग और output module, okay. Then high quality पे इसको रहने देना है। Then यहाँ से आप अपने फाइल को कहाँ पे सेव करना चाहते हैं उसको सेव भी कर सकते हैं। तो इस फाइल को मैं सिंपली अभी डेस्कटॉप पे सेव करता हूँ, ठीक है जी। हमने डेस्कटॉप पे लगा दिया और एक दो तीन के नाम से हमने इसको सेव कर रहा है और कुछ नहीं करना, सिंपली आपको यहाँ से render कर देना है, ठीक है। तो यहाँ से देखेंगे रेंडरिंग चालू हो गई है और यहाँ पे आपको प्योर्स मतलब रोकने का और स्टॉप का दो चीज़ का आपको ऑप्शन मिल रहा है। कुछ नहीं करना है, सिंपली इसको render होने देना है। ऑल राइट, ये जो फाइल है आपकी render हो चुकी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रीन पे आपको ये render होकर के दिखला रहा है। तो I think ये वीडियोस में नहीं आया है, ऑडियो ही आया है इसका। तो एक बार और इसको हम render करते हैं। ये रहा After Effects, then यहाँ पे आना है एंड कंट्रोल एम करना है, ठीक है जी। कंट्रोल एम हमने किया। कंट्रोल एम करने के बाद में यहाँ पे आउटपुट सेटिंग में आना है और हाई क्वालिटी ही रहने देना है, ठीक है जी। High quality, quick time, none जो भी, भी है, आर जी बी what ठीक है, तो इसको वैसे ही रहने देना है। तो पहला तरीका तो ऐसे है, आप डायरेक्ट यहाँ से render कर लीजिए। दूसरा तरीका मैं आपको बताता हूँ कि कैसे render करेंगे। तो सिंपली इसको कट करना है, देन इसको भी यहाँ से कट कर देना है। कंट्रोल जेड करते हैं या फिर आई थिंक रीसेट किया था, तो विंडोज़ में आना है, वर्क स्पेस में आना है और यहाँ से आपको रीसेट सेव्ड लेआउट पे क्लिक कर देना है। देन अगेन ये वापस आ जाएँगे। तो ये देखेंगे टेन सेकेंड की यहाँ पे हमारी टाइमलाइन है। ओके, मतलब ये फोर्टीन सेकेंड का, क्योंकि हमने जो बटरफ्लाई बनाया था वो फोर्टीन सेकेंड का बनाया था, सॉरी। तो ऑलरेडी अभी कंट्रोल के करके देखेंगे ना तो ऑलरेडी वो फोर्टीन सेकेंड का सिलेक्ट हो गई है, जबकि हमने टेन सेकेंड का ही लिया था। ओके, इसलिए यहाँ पे देखेंगे दो सीक्वेंस आपको मिल रहा है, एक वन टू थ्री का और दूसरा render एंड एक्सपोर्ट का। तो हमने render एंड एक्सपोर्ट को बनाया था, इसको सिंपली हम डिलीट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आपको आना फाइल पे, ठीक है, और यहाँ पे एक्सपोर्ट नॉट इंपोर्ट, एक्सपोर्ट याद है। देन अभी हम यहाँ पे करते हैं कंट्रोल एम, जैसे ही कंट्रोल एम करेंगे कुछ इस प्रकार की फाइल पॉपअप होकर के आपके सामने आएगी। यहाँ पे आपको क्लिक करना है, ठीक है जी, यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार सा जैसे एडोबी प्रीमियर प्रो में होता था वैसे यहाँ पर भी ओपन होगा। देन यहाँ से आप फाइल को कहाँ पे सेव करना चाहते हैं, आप फाइल को इसका लोकेशंस दे दीजिए। जैसे मैं सेव कर रहा हूँ इसको डी में, बस बेसिकली डी में ही, और इसका नाम मैं लिख देता हूँ simply butterfly, butterfly. Then enter कर देना है। इंटर करने के बाद में, ठीक है, हमको इसको एक्सपोर्ट करना है किससे, मीडिया इनकोडर से एक्सपोर्ट करना है, ये चीज़ ध्यान रहे आपको, ठीक है। तो देन आना है यहाँ पे फाइल पे, देन एक्सपोर्ट, और यहाँ पे कह रहा है कि ऐड एडोब मीडिया इनकोडर क्यों, देन इस पर सिंपली क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे देन मीडिया इनकोडर ओपन होना चालू हो जाएँगे। और एक चीज़ आपको ध्यान में रहना चाहिए कि जो आपका After Effects और मीडिया इनकोडर है वो सेम वर्जन का होना चाहिए। अब मीडिया इनकोडर की आवश्यकता क्यों पड़ती है, क्योंकि यदि आप डायरेक्टली After Effects से किसी फाइल को एक्सपोर्ट करते हैं तो उसकी जो फाइल होती है बहुत हैवी हो जाती है, तो उसको कम करने के लिए मीडिया इनकोडर की आवश्यकता होती है, ठीक है। तो मीडिया इनकोडर जो है, मीडिया इनकोडर में यदि आपकी हैवी फाइल है तो देन मीडिया इनकोडर में आपको ला करके इसको एक्सपोर्ट पे लगा देना है और बैकग्राउंड पे आप After Effects पे काम कर सकते हैं। तो देखेंगे यहाँ पे कुछ इस प्रकार से पॉपअप आएगा। तो यहाँ पे दे रहा कि मतलब किस प्रकार से आप इसको एक्सपोर्ट करना चाहते हैं। जैसे हमने प्रीमियर प्रो में करता था कि एच टू सिक्स फोर पे हमने एक्सपोर्ट करा था। आप यहाँ से कोई भी फाइल आप चूज कर सकते हैं, बी आई में करना है, एनिमेटेड करना है, एम पी थ्री में करना है, वेवफॉर्म में करना है, कैसे करना आप पूरी यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। देन यहाँ से क्लिक करेंगे तो एक के और भी विंडोज़ आपके सामने ओपन होगी और यहाँ पे लिख रहा कि डायनेमिक लिंक कनेक्शंस, ठीक है। और इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो जैसे प्रीमियर प्रो में आपका आता था ना पूरा कि यहाँ से आप मैक्सिमम render क्वालिटी या फिर यूज़ प्रीव्यू जो भी, भी है सारी चीज़ें यहाँ से आप कर सकते हैं, फ्रेम रेट को कम बेसी कर सकते हैं। तो सिंपली मैं इसको ओके कर देता हूँ, नहीं छेड़ता हूँ। देन आप इसको सेव कहाँ करना चाहते हैं, तो जैसे अभी मैं इसको डेस्कटॉप पे सेव कर रहा हूँ, ठीक है, बटरफ्लाई के नाम से, B U double T E R F L Y, okay, butterfly one हमने सेव कर दिया। ओके, देन यहाँ पे आपको मिलेगी प्ले का बटन, सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। जी हाँ, जैसे क्लिक करेंगे देन यहाँ पे आपकी फाइल प्रीव्यू भी दिख रही है कि हाँ एस टू हंड्रेड सिक्सटी फोर पे ए एक्सपोर्ट हो रही है और जो ड्यूरेशन है वीडियो का फोर्टीन सेकेंड है और जो ratio nineteen twenty by one eighty का है। देन अगेन हम आते हैं अपने डेस्कटॉप पे और यहाँ पे देखेंगे बटरफ्लाई वाली एक्सपोर्ट हो गई है। बाय द वे इसकी हम फाइल साइज़ देखते हैं, प्रॉपर्टीज़ देखते हैं कि कितनी बड़ी फाइल है। तो मात्र बारह एम बी का है, चौदह सेकंड का वीडियो बारह एम बी का है, तो कोई दिक्कत नहीं है। इसको हम प्ले करके देखते हैं। तो सिंपली डबल क्लिक करेंगे, ऑलराइट, तो कुछ इस प्रकार का प्रीव्यू आपको मिल रहा है। तो ये तो पहली तरीका है। दूसरे तरीका क्या है, दूसरे तरीका मोस्ट इम्पोर्टेंट है, उसको मैं नेक्स्ट क्लास में आपको बताऊंगा कि आपने बाय द वे देखा होगा पिछले क्लास में कि हमारे जो बटरफ्लाइज है या फिर फ्लावर्स है वो हमारे ऊपर से या फिर वीडियो के ऊपर वो ट्रांसपेरेंट में मतलब प्ले हो रही है, तो वो कैसे करेंगे, तो नेक्स्ट क्लास में हम बताएंगे कि ट्रांसपेरेंट render कैसे करते हैं Adobe After Effects में। तो थैंक यू.